नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Aboli's Art Studio में। जी हाँ, मैं जानती हूँ कि नवंबर शुरू हो गया है, पर मैं आज आप सभी के साथ शेयर करूँगी मेरे पूरे अक्टूबर की जर्नी, Inktober और अक्टूबर स्केच चैलेंजेस के बारे में। मुझे बहुत खुशी हो रही है बताते हुए कि मैंने अक्टूबर में पूरी तरह से ये दो चैलेंज कंप्लीट मैं कर पाई। दो सालों से मैं प्रयास कर रही थी। तो Jake Parker जी एक ऐसे artist हैं जिन्होंने इंक और अक्टूबर मिला के Inktober शुरू किया, जिसमें आपको हर एक दिन के लिए एक स्केच या तो एक ड्राइंग निकालना है। तो बेसिकली इसमें कंसिस्टेंसी की बहुत आवश्यकता होती है कि आपको उतना टाइम निकालना पड़ता है और कंपलसरी हर दिन का एक ड्राइंग निकालता है। तो प्लीज़ मैं अभी बता दूं कि मैं यहाँ पे मैंने बहुत कंजूसी का काम किया है, क्योंकि दो सालों से मैं प्रयास कर रही थी Inktober पूरा करने के लिए, पर वो नहीं हुआ है। इसी वजह से मुझे गारंटी नहीं थी, इसीलिए मैंने एक पेपर और तीन दिन का काम किया है। तो पहले हमने देखा फ़िश, विस्प और बल्कि, उसके बाद था radio, blade, rodent, fancy, teeth, throw. तो ये प्रॉम्प्ट लिस्ट के अनुसार आप जो शब्द है उसका जो अर्थ है उसी तरह निकाल सकते हैं, या तो अपने थॉट से उसमें कुछ ट्विस्ट दे सकते हैं। कि जैसा टिथ मैंने जब सुना तो मेरे नेफ्यू को अभी दो दांत आए हैं, तो इसी वजह से मैंने वही निकाला। फिर प्रॉम्प्ट लिस्ट के अनुसार hope, disgusting, slippery, dune, armour और आउटपोस्ट। आज सभी क्लासिकल डांसर्स ऐसा होप कर रहे हैं कि वो जल्द से जल्द स्टेज के ऊपर जाए, परफॉर्म करे। और फिर स्लिपरी के लिए जो साइंस देते हैं वो मुझे बहुत अच्छा लगा, इसी वजह से मैंने वो साइन इस्तेमाल की। फिर उसके बाद था रॉकेट, स्टॉर्म, ट्रैप। तो रॉकेट दो प्रकार के होते हैं, एक हम सैलड में भी इस्तेमाल करते हैं और एक एक्चुअली रॉकेट जो आसमान में जाता है। और जब मैंने ये ट्रैप सुना तो I think मैंने उसी समय सोशल डिलेमा ये डॉक्यूमेंट्री देखी थी, जिसमें कैसे हम सोशल मीडिया में ऐसे अटक गए हैं ऐसा दिखाया है, तो इसी वजह से यही दिमाग में आया। फिर था डीजी कोरल, जो कि इतना ख़ास नहीं हुआ है, पर स्लीप वाला जो पैंडा है वो मुझे बहुत पसंद आया है। फिर सब्जेक्ट थे शेफ़, आर आई पी, डिग। तो शेफ़ मतलब मुझे एनिमेटेड रैटाटूई मूवी याद आई। और कोई मर जाए ऐसी तो हम आशा नहीं कर सकते, पर कोरोना ने ये पूरा ट्वेंटी ट्वेंटी ख़त्म ही कर दिया है, तो इसी वजह से R I P twenty twenty I would suggest for corona, और उसके जाने के बाद ये सब मास्क भी हम दफन कर दें। फिर था बडी, हाइड और म्यूज़िक। तो बडी के लिए मैंने आजकल का जो मेरा बडी है स्केचबुक और मोबाइल वो लिया। फिर था फ्लोट, तो लोटस एक फ्लोटिंग प्लांट है, तो इसी वजह से वही निकाला। और अब विंटर आने वाला है तो शूज़ के लिए विंटर शूज़ लिए।
फिर थर्टी अक्टूबर का सब्जेक्ट था ओमिनस। तो हमारे यहाँ पे अगर बिल्ली रास्ता काट दे तो काम पूरा नहीं होता, ऐसा माना जाता है। अब मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ, आखिरी दिन था पर मैंने गलती से दूसरा स्केचबुक इस्तेमाल किया, इसी वजह से वो पेपर पे है। And here we are for thirty first October. तो इसीलिए मैंने मेरा पूरा अक्टूबर का टाइम टेबल निकाला, जिसमें डेज़ और डेट्स और प्रॉम्प्ट लिस्ट है, जो मैंने क्रॉल करते हुए पूरी तरह कंप्लीट की। ये थी मेरी INKTOBER2020 की जर्नी। आशा करती हूँ आप सभी को पसंद आई होगी। और अगले आ, मेरे वीडियो में आप देखेंगे अर्बन स्केच दूसरे चैलेंज की जर्नी। Thank you.